मनोज तिवारी जी मेंबर हैं बेहद झूठा पार्टी के, तो उनका सदस्य होने के नाते वो झूठ ही बोल सकते हैं। पीएमएलए स्पेशल अदालत ने बहुत स्पष्ट तौर से कहा है कि अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ एक भी प्रमाण नहीं है। इस बात का एक भी प्रमाण नहीं है कि गोवा में कोई भी पैसा लगा, इस बात का कोई प्रमाण नहीं है कि 100 करोड़ का कोई लेन देन हुआ। साफ साफ पीएमएलए कोर्ट ने कहा कि ईडी एक बायस से काम कर रही है, जैसे उन वो कहानियां, ये कहा, ये स्पष्ट लिखा हुआ है कि ऐसा प्रतीत होता है कि ईडी कहानियां बना रही है ताकि किसी भी तरीके कोर्ट को कन्विंस कर पाए, पर वो ऐसा नहीं कर पाए। अब जैसे ही अरविंद केजरीवाल जी को इस केस में बेल मिलने वाली थी, इन्होंने सीबीआई के द्वारा एक और केस डाल दिया। ये किसी भी तरीके चाहते हैं कि अरविंद केजरीवाल जी को अंदर रखा जाए, क्योंकि ये अरविंद केजरीवाल जी जैसी नीतियां अपने किसी भी स्टेट में लागू नहीं कर पा रहे। लोग इनसे सवाल करते हैं कि जब यहाँ पे मुफ्त बिजली और 24 घंटा बिजली मिल सकती है तो उत्तर प्रदेश और हरियाणा में क्यों नहीं मिल सकती। इसलिए इनको अरविंद केजरीवाल जी का मॉडल ऑफ गवर्नेंस किसी तरह रोकना है, पर ये कुछ भी कर लें, ये अपने सारे इरादों में फेल होंगे।